नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Objective Center पर। दोस्तों आज इस वीडियो में हम लोग बार्क का प्रैक्टिस सेट जो साइंस का चल रहा था दोस्तों 20 क्वेश्चन का, वो हमारा तीसरा प्रैक्टिस सेट है। और इसी तरह से आपसे एग्जाम में पूछे जाएंगे क्वेश्चन BARC Plant Operator में या फिर किसी भी पद पे आपने फार्म भरा था। तो देखिए दोस्तों ये प्रैक्टिस सेट तीसरा है और इसमें देखिए दोस्तों पहला क्वेश्चन है कि खाद्य पदार्थों में दुर्गंध आने का मुख्य कारण वसा और तेलों का क्या होता है। ऑप्शन है हाइड्रोलाइसिस, ऑक्सीकरण, शोधन और अवकरण। यानी कि fat and oils are the main cause of odour in food items, hydrolysis, oxidation, purification, reduction. तो देखिए दोस्तों खाद्य पदार्थों में दुर्गंध आने का जो मुख्य कारण होता है वो रहता है कि जो भी उसमें खाद्य पदार्थों में वसा और तेल होते हैं उसका ऑक्सीकरण हो जाता है। इसी ऑक्सीकरण के नाते दोस्तों उसमें क्या आता है, दुर्गंध आता है। तो यहाँ पर ऑक्सीडेशन या ऑक्सीकरण सही हो जाएगा आपका करेक्ट आंसर। तो पहले के यहाँ पर बी आंसर करेक्ट हो गया। अब देखिए अगला क्वेश्चन, यहाँ पर दूसरा क्वेश्चन क्या कह रहा है, कह रहा है यहाँ पर कि किसी विघटित नाभिक तत्व की अर्धायु 5 वर्ष है, 20 वर्ष बाद विघटित नाभिक पदार्थ का जो अंश बच जाता है वह कितना है। यानी कि the half life of a disintegrated nucleus element in 5 year, after 20 year what is the fraction of decayed nuclear material that remains. ठीक, तो यहाँ पर देखिए दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बता दूं, देखिए इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन भी और बन जाएगा, जैसे कि जो परमाणु शक्ति संयंत्र होता है, ठीक, परमाणु शक्ति संयंत्र, क्योंकि आपको भी पता होगा भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर, तो इससे रिलेटेड ये भी क्वेश्चन मिलता है जुलता है कि परमाणु शक्ति संयंत्र किस सिद्धांत पर कार्य करता है। तो ये कार्य करता है दोस्तों नाभिकीय विखंडन पर। ठीक, तो इसे भी आपको याद रखना है, नाभिकीय विखंडन। अब देखिए दोस्तों यहाँ पर अर्धायु ज्ञात करना है ना, तो अर्धायु ज्ञात करने के लिए देखिए मैं अब आपको बता देता हूँ यहाँ पर कैसे निकाला है। देखिए अर्धायु यहाँ पर दोस्तों ये जो मान दिया है ये अर्धायु का मान दिया है। अर्धायु को हम लोग कैसे व्यक्त करते हैं, टी का पावर हाफ से। ठीक, 20 वर्ष बाद, यानी कि दोस्तों यहाँ पर ये जो मान दिया है ये कैपिटल टी का मान दिया है। ठीक, जो अंश बच जाता है वह कितना है, तो जो अंश दोस्तों लास्ट में बचता है, ठीक, जो अंश लास्ट में बचता है, लास्ट में जो बचता है उसको हम लोग दोस्तों कैपिटल एन से व्यक्त करते हैं, बची हुई मात्रा या अंतिम उत्पाद।
ठीक, उसी को हम लोग कहते हैं कैपिटल एन। और जो प्रारंभिक मात्रा रहता है उसको हम लोग एन नाट से व्यक्त करते हैं। एन क्या है हमारा, एन नाट प्रारंभिक, और जो कैपिटल एन होते हैं हमारा बची हुई मात्रा या अंत में जो उत्पाद रहता है बचता है वही हमारा एन रहता है। ठीक, तो यहाँ पर हम लोग देख लेते हैं टोटल समय कितना लगेगा। ठीक, यानी कि यहाँ पर हमें सबसे पहले ज्ञात करना है कैपिटल टी इक्वल टू होता है एन इंटू अर्धायु, यहाँ पर टी हाफ। तो यहाँ पर देखिए टी का मान हमने बताया कि यहाँ पर 40 वर्ष दिया है, नहीं सॉरी 40 नहीं 20 है, तो 20 वर्ष हो गया। एन का मान हमको अभी यहाँ पर फाइंड करना है क्योंकि फार्मूले में एन का मान आता है, स्मॉल एन का मान, और यहाँ पर अर्धायु दिया है 5 वर्ष, तो यहाँ से एन का मान निकल कर क्या आ जाएगा, यहाँ पर देखिए एन का मान आ जाएगा बीस बटा पाँच, यानी कि आप कितना आ जाएगा चार, एन का मान स्मॉल एन का मान आ गया चार। अब दोस्तों यहाँ पर बची हुई मात्रा का जो फार्मूला होता है, ठीक, उसको यानी कि जो ज्ञात करना है अंतिम उत्पाद या बचा हुआ अंश जो रहता है उसको हम लोग व्यक्त करते हैं दोस्तों कैपिटल एन से, और इसको ज्ञात करने के लिए प्रारंभिक मात्रा ज्ञात होना चाहिए, प्लस इसी में दोस्तों वन बाई टू का पावर ये जो स्मॉल एन रहता है, एन का मान जो हम लोग ज्ञात करते हैं वही यहाँ पर रहता है। तो एन का मान यहाँ पर देखिए हमको ज्ञात करना है, तो एन नाट यानी कि प्रारंभिक मात्रा कितनी थी, हमने एक मान लिया, ठीक, एक बटा दो हो जाएगा। एन का मान कितना आएगा यहाँ पर, चार आएगा स्मॉल एन का मान। अब देखिए एन इक्वल टू क्या होगा, वन बाई टू का पावर फोर, यानी कि एक बटा सोलह एन का मान ये आ गया। ठीक, तो यही है दोस्तों इसको सॉल्व करने का तरीका। तो यहाँ से पहले आप इसको नोट कर लेंगे, ठीक, फिर आप ये वाला नोट करेंगे। तो यही है दोस्तों विघटित पदार्थ में जो भी पाँच वर्ष जो अर्धायु है, बीस वर्ष बाद जो विघटित नाभिक पदार्थ होगा वह कितना बचेगा, प्रारंभिक मात्रा अगर एक रहेगी तो वो लास्ट में बचेगा एक बटा सोलह। ठीक, अब चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, यहाँ पर ये आपका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, एक बटा सोलह, दूसरे का ए आंसर करेक्ट हो जाएगा। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। तीसरा क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है, कह रहा है कि ऑक्सीजन यानी कि O2 तथा हाइड्रोजन H2 गैसों के अणुभार क्रमशः बत्तीस व दो हैं। ठीक, यदि किसी ताप पर इन गैसों में ध्वनि की चाल क्रमशः VO व VH हो तो उसी ताप पर इन गैसों में ध्वनि की चालों का अनुपात क्या होगा। अब दोस्तों देखिए जो ध्वनि की चाल होती है, ठीक, यानी कि ध्वनि की चाल, ध्वनि की चाल दोस्तों जो इसको हम लोग अगर वी से व्यक्त करें, ये दोस्तों एक बटा अणुभार के बराबर होता है। एम क्या है? अणुभार है, इसके क्या होता है? समानुपाती होता है। तो इसी फार्मूले से दोस्तों अगर हम लोग निकालें कहा कि अनुपात क्या होगा, तो देखिए वी नॉट बटे वी एच इक्वल टू क्या आएगा? अंडर रूट आ जाएगा, यहाँ पर एम हो जाएगा, लेकिन किसका वाला? यहाँ पर हाइड्रोजन वाला हो जाएगा, और यहाँ पर एम क्या हो जाएगा? ऑक्सीजन वाला हो जाएगा। ठीक, बस अब इसी का मान रख दीजिए, अणुभार हमें पता ही है। एम एच का मान कितना है? हाइड्रोजन का कितना है? दो है। एम ऑक्सीजन का कितना है? तो ये बत्तीस है, कट जाएगा, ये कितना आएगा? सोलह, ऊपर आएगा एक, एक बटा सोलह का वर्गमूल कितना होगा अंडर रूट में, तो ये आएगा एक बटा चार, आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। ठीक, तो तीसरे के यहाँ पर डी आंसर हो जाएगा। तो molecular weight of oxygen O2 and hydrogen H2 gases are 32 and 2 respectively. If the speed of sound in these gases at any temperature are VO and VH respectively, then what will be the ratio of speed of sound in these gases at the same temperature? तो ये आपको कितना जाएगा वन बाई फोर। ठीक, अब चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। देखिए चौथा क्वेश्चन कह रहे हैं कि जर्मेनियम का प्रयोग मुख्यतः किस रूप में किया जाता है? मध्यस्थ के रूप में, अर्धचालक, चालक, विषमवाहक। तो जर्मेनियम दोस्तों आपको भी पता होगा, यानी कि in what form is germanium mainly used. तो जर्मेनियम को दोस्तों जो मेनली यूज किया जाता है वह सेमीकंडक्टर यानी कि अर्धचालक के रूप में जर्मेनियम ज्यादा प्रयोग किया जाता है। तो यहाँ पर चौथे का करेक्ट आंसर हो जाएगा बी वाला। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। देखिए पांचवा क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है कि सूरज की रोशनी को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करने के लिए सौर ऊर्जा किसका उपयोग करती है? फोटोवोल्टिक सेल, पृथ्वी का गुरुत्वाकर्षण खिंचाव, पराबैंगनी किरण, परमाणु विखंडन। यानी कि solar energy used dot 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 to convert sunlight into electrical energy. Photo photovoltaic cell, earth gravitational pull और अल्ट्रावायलेट रेज और न्यूक्लियर फिजन। ठीक, तो देखिए सूरज की रोशनी को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करने के लिए जो भी सौर ऊर्जा रहता है दोस्तों वह फोटोवोल्टाइक सेल का प्रयोग करता है। तो यहाँ पर फोटोवोल्टाइक सेल यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा।
अब देखिए अगला क्वेश्चन यहाँ पर क्या कह रहा है, छठे नंबर का। छठे नंबर का क्वेश्चन कह रहा है, पाँच हजार ग्राम द्रव्यमान का एक पिंड सौ सेंटीमीटर त्रिज्या के एक वृत्त पर दो रेडियन प्रति सेकंड के कोणीय वेग से घूम रहा है, अब केंद्रीय बल का मान क्या होगा? यानी कि a body of mass five thousand grams in moving on a circle of radius ten sorry hundred centimetre with an angular velocity of two radian per second, what will be the value of centripetal force? तो देखिए अब केंद्रीय बल सेंट्रीपिटल फोर्स का मान पूछा है। तो यहाँ पर देखिए अब केंद्रीय बल का जो फार्मूला यहाँ पर होता है वो होता है दोस्तों एम आर ओमेगा स्क्वायर, जहाँ पर एम क्या रहता है, मास यानी कि द्रव्यमान रहता है। ठीक, तो द्रव्यमान यहाँ पर देखिए दिया है कितना, पाँच हजार ग्राम। पाँच हजार ग्राम को इसको हम लोग केजी में अगर बदलेंगे तो हमारा कितना आ जाएगा, तो यह आ जाएगा पाँच केजी। ठीक, द्रव्यमान एम को हम लोग पाँच केजी आ गया, तो यहाँ पर एम का मान कितना हो जाएगा, पाँच। और त्रिज्या आर का मान कितना दिया है, तो देखिए त्रिज्या आर का मान दिया है ये सौ सेंटीमीटर। इसको हम लोग क्या करेंगे, इसको हम लोग मीटर में बदलेंगे। ठीक, तो सौ सेंटीमीटर तो ये कितना आ जाएगा, एक मीटर। ठीक, तो एक मीटर आएगा। तो यहाँ पर आर का मान कितना रखेंगे, एक। ठीक, अब देखिए एक रेडियन पर सेकंड है तो ओमेगा का मान ये दिया है दो, सॉरी दो रेडियन पर सेकंड है, तो यहाँ पर दो रखेंगे, दो का स्क्वायर करेंगे तो ये हमारा कितना आएगा, पाँच गुणे चार, यानी कि आ जाएगा बीस न्यूटन। ठीक, जब भी रखिएगा दोस्तों द्रव्यमान हमेशा केजी में रहेगा और जो त्रिज्या रहेगा वह मीटर में रहेगा, तो इसके हिसाब से आपका आएगा बीस न्यूटन। तो बीस न्यूटन ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, छठे का सी। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। देखिए सातवां क्वेश्चन करें कि प्रतिरोधकता की एसआई इकाई क्या है, यानी कि what is the SI unit of resistivity. देखिए प्रतिरोधकता यानी कि रेजिस्टिविटी की जो इकाई होती है वो होता है ओम। जूल किसका है, तो यह है दोस्तों ऊर्जा का। ठीक, एम्पियर किसका है, धारा का। ओम किसका है, प्रतिरोध का। ठीक, यानी कि ऊर्जा यानी कि एनर्जी और धारा यानी कि करंट, प्रतिरोध यानी कि रेजिस्टेंस। ठीक, तो ये हो गया। अब देखिए आठवां क्वेश्चन पूछा गया है अब कि एक पिकोमीटर कितने के बराबर होता है। तो दोस्तों हमने सब कुछ पढ़ा है, लेकिन टेन टू पावर माइनस ग्यारह और टेन टू द पावर ग्यारह इसको हमको कभी पढ़ा भी नहीं, क्योंकि इसको या तो आगे पीछे ten to the power minus ten होता है या माइनस और टेन टू द पावर नाइन या माइनस नाइन, ये सब पढ़े हैं, लेकिन इलेवन हम लोग नहीं पढ़े हैं, बारह ट्वेल्व पढ़े हैं। तो देखिए दोस्तों एक पिकोमीटर यहाँ पर दस घात, यहाँ पर देखिए जो है, तो देखिए एक पिकोमीटर जो होता है दोस्तों वो होता है ten to the power minus बारह मीटर का। आपको यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा कि one picometre equal to ten to the power minus बारह मीटर। ठीक ठीक, तो वन पिकोमीटर इक्वल टू हो जाएगा ten to the power minus बारह मीटर, और जो टेन टू पावर बारह होता है दोस्तों इसको हम लोग बोलते हैं टेरा। तो वन टेरा या इक्वल टू होता है आपका टेन टू द पावर बारह मीटर, और ten to the power minus बारह मीटर को ये बराबर होता है एक पिकोमीटर के। ठीक, अब देखिए नौवां क्वेश्चन यहाँ पर क्या कह रहा है। नौवां क्वेश्चन कह रहा है मोहन का वजन 40 किलोग्राम है तथा वह 10 सेकंड में 50 सीढ़ियां चढ़ जाता है। यदि प्रत्येक सीढ़ी की ऊंचाई 15 सेंटीमीटर हो तो मोहन की शक्ति ज्ञात कीजिए। तो मोहन की देखिए यहाँ पर शक्ति ज्ञात करना है। ठीक, अब देखिए इसको कैसे सॉल्व किया जाएगा, यानी कि Mohan weight is 40 KG and he climbs 50 strain in 10 second. If the weight of each step is पंद्रह fifteen centimetre then what is the power of Mohan. तो देखिए दोस्तों आपको भी पता होगा कि यहाँ पर शक्ति का जो फार्मूला होता है P equal to W by T, यहाँ पर P क्या है हमारा पावर यानी कि शक्ति, W क्या है हमारे ये है कार्य या वर्क, T क्या है हमारा समय यानी कि टाइम है। तो P इक्वल टू होता है W बाई टी, और W इक्वल टू होता है आपको भी पता होना चाहिए M G H upon T हो जाएगा। W इक्वल टू होता है एम जी एच, फार्मूला बन जाएगा हमारा एम जी एच। एम का मान देखिए यहाँ पर कितना दिया है, एम का मान दिया है चालीस के जी, ठीक, ये ठीक है। देखिए समय कितना दिया है, टी का मान दिया है दस सेकंड, सही है। ठीक, अब देखिए हाइट हमको ज्ञात करना है, हाइट निकालना है। तो देखिए चढ़ता कितना है, पचास सीढ़ियां, पचास सीढ़ी तो चढ़ रहा है, और देखिए पचास सीढ़ियों में से एक सीढ़ी की जो ऊंचाई है वो पंद्रह सेंटीमीटर है, तो ये हो जाएगा कितना, पंद्रह। अब देखिए ये हमारा क्या है, सेंटीमीटर में दिया है, ठीक, सेंटीमीटर में अगर दिया है तो इसको हम लोग किसमें बदलेंगे, मीटर। तो ये पंद्रह बटा क्या हो जाएगा, अगर सौ से हम लोग भाग दे दें तो हमारा क्या हो जाएगा, मीटर में हो जाएगा। ठीक, तो अब ये दोस्तों हमारा क्या हो गया, कंप्लीट हो गया यहाँ पर।
अब मान रख दीजिए यहाँ पर, देखिए 50 से करेंगे ये दो, पंद्रह बटा दो आ जाएगा ये, ठीक, एच का मान पंद्रह बटा दो। अब मान रख दीजिए इसी में, एम का मान हम लोग रखेंगे, एम का मान कितना है 40 है, जी का मान कितना है हम लोग 10 मान लेते हैं, ठीक, एच, एच का मान कितना है पंद्रह बटा दो है। अब टी यहाँ पर कितना है, तो यहाँ पर समय कितना है, हमने टी निकाला है 10 सेकंड, ठीक। अब देखिए ये काटेंगे हम लोग, 10 से 10 कट जाएगा, 2 से काटेंगे ये कितना कटेगा 20, तो ये कितना आ गया पंद्रह गुणे बीस यानी कि 300 आ जाएगा, ठीक। ये क्या आएगा आपका वाट में, क्योंकि हमारा शक्ति क्या होता है वाट में होता है। तो यहाँ पर दोस्तों आप, आप लोग देख सकते हैं इतना हमारा आ जाएगा 300 वाट, ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, ठीक। तो ये हो गया दोस्तों सॉल्व करने का तरीका। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। देखिए दसवां क्वेश्चन क्या कह रहा है, कह रहा है यदि कोई वस्तु तैरती है तो वस्तु पर जल द्वारा लगाया जाने वाला उत्क्षेप बल क्या होगा। तो देखिए दोस्तों ये कौन सा सिद्धांत कहलाता है, ये होता है दोस्तों आर्किमिडीज। आर्किमिडीज का उत्प्लावन का जो सिद्धांत है उस पर यह आधारित क्वेश्चन है। देखिए यदि कोई वस्तु तैरती है तो वस्तु पर जल द्वारा लगाए जाने वाला उत्क्षेप बल क्या होगा, वस्तु के भार से कम होगा, शून्य होगा, वस्तु के भार के बराबर होगा, वस्तु के भार से अधिक होगा। यानी कि if an object floats then what will be the force of buoyancy applied by water on the object, less than less than the weight of the object, zero, equal to the weight of the object, more than the weight of the object. तो देखिए दोस्तों यदि कोई वस्तु तैरती है तो वस्तु पर जल द्वारा लगाया जाना जो उत्क्षेप बल होता है दोस्तों वह वस्तु के भार के बराबर होता है, यानी कि equal to the weight of the object. यहाँ पर दोस्तों दसवें का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। अब देखिए अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, अगला क्वेश्चन है कि एक जो ब्लॉटिंग पेपर होता है वह स्याही को कैसे सोखता है, स्याही सुखाकर, केशिकात्व या कैपिलरी क्रिया द्वारा, ठोसकरण क्रिया द्वारा, वाष्पीकरण द्वारा। तो ग्यारह नंबर क्वेश्चन है यहाँ पर कि how does the blotting paper absorb ink, by drying the ink, by capillary action, solidification process, evaporation. ठीक, तो देखिए जो ब्लॉटिंग पेपर स्याही सोखता है दोस्तों वह केशिकात्व क्रिया या कैपिलरी एक्शन के द्वारा वह सोखता है। तो यहाँ पर आपका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर हो जाएगा बी।
ठीक, तो यहाँ पर बी आंसर करेक्ट हो जाएगा, बाय कैपिलरी एक्शन। अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पर क्या कह रहा है, बारह नंबर का कह रहा है कि घरेलू गैस के सिलेंडरों में गैस के रिसाव का पता लगाने के लिए गैस में कौन सा पदार्थ मिलाया जाता है? Ethylene glycol, ethylene, ethyl mercaptan, methane. तो which substance is mixed in the gas to detect the leakage of gas in domestic gas cylinder. तो घरेलू गैस के सिलेंडर में दोस्तों गैस का अगर रिसाव का पता लगाना है तो दोस्तों उसमें हम लोग मिलाते हैं एथिल मरकैप्टन। ठीक, तो एथिल मरकैप्टन यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा बारह का सी ऑप्शन। अब देखिए अगला क्वेश्चन है तेरह नंबर का, कह रहा है प्लास्टर ऑफ पेरिस का रासायनिक सूत्र क्या है। ठीक, तो देखिए दोस्तों प्लास्टर ऑफ पेरिस का जो रासायनिक सूत्र होता है वो रहता है आपका C A S O four into half H two O. ठीक, तो प्लास्टर ऑफ पेरिस होता है C A S O four into half H two O. और देखिए दोस्तों होता है C A S O four into two H two O. ठीक, ये रहता है दोस्तों आपका जिप्सम। ठीक, जिप्सम क्या रहता है, C A S O four into two H two O, ये जिप्सम रहता है। अगर यही यहाँ पर हाफ हो जाए तो ये हमारा प्लास्टर ऑफ पेरिस कहलाता है। ये हमारा क्या है, P O P, plaster of Paris. और C S O four into two H two ये हमारा जिप्सम होता है। देखिए चौदह नंबर का क्वेश्चन क्या कह रहा है, कह रहा है एक स्वस्थ व्यक्ति का रक्तदाब कितना होता है, यानी कि what is the blood pressure of healthy person. Healthy person का जो देखिए ब्लड प्रेशर कितना होता है, तो देखिए दोस्तों जब भी आप लोग अपना प्रेशर नापने नपवाते हैं या जांच कराते हैं तो उसमें दोस्तों जो भी वहां पर रहता है वो आपको दो बार प्रेशर नापता है। एक तो दोस्तों नापेगा हाई पर, ठीक, हाई पर जब मापता है तो वो दोस्तों जो आंकड़ा रहता है वो 120 के आसपास आपका आना चाहिए, ठीक, हाई पर। और हाई वाला जो नापता है इसको हम लोग बोलते हैं सिस्टोलिक, ठीक, यानी कि एक बार सिस्टोलिक में मापता है तो हाई प्रेशर जो रहेगा 120 वाला उसको हम लोग सिस्टोलिक बोलेंगे। और एक होता है लो पर मापता है जो कि ये आना चाहिए आपका 80 के आसपास, ठीक, इसको हम लोग बोलते हैं डायस्टोलिक, ठीक, तो डायस्टोलिक इसको हम लोग बोलते हैं डायस्टोलिक, ठीक।
तो ये पूछेगा सिस्टोलिक क्या है, तो ऊपर वाला जो प्रेशर होता है सिस्टोलिक, और जो नीचे करके मापता है वो अस्सी पाता होता है डायस्टोलिक। अब देखिए सिस्टोलिक होता क्या है। सिस्टोलिक में दोस्तों ये रहता है कि दिल खून को जो पंप कर रहा होता है उसको दोस्तों सिस्टोलिक यानी कि ये मापता है, यानी कि जो दिल खून को पंप कर रहा होता है उसको मापने के लिए हम लोग सिस्टोलिक करते हैं प्रोसेस, ठीक, यानी कि हाई पर रख के उसको जांचते हैं। और जब डायस्टोलिक होता है इसमें दोस्तों हम लोग क्या करते हैं कि एक पंप से दूसरे पंप के बीच में जो वक्त होता है, ठीक, उसमें नापते हैं हम लोग इसको, ये होता है डायस्टोलिक यानी कि लो वाला, ठीक। तो यहाँ पर 120 और 80 यहाँ पर जो दिया गया है 120 बटा 80, वही आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब देखिए 15 नंबर क्वेश्चन है कि डायनामाइट का आविष्कार किसने किया था। तो देखिए दोस्तों डायनामाइट यानी कि who invited sorry who invented dynamite. तो डायनामाइट का जो भी आविष्कार किया गया था दोस्तों वह अल्फ्रेड नोबेल के द्वारा किया गया था, ठीक। लुइस पाश्चर ने किसका खोज किया था ये आप लोग बताइए। लुइस पाश्चर ने रेबीज टीके का खोज किया था, ठीक, रेबीज टीका। और हेम्फ्रे डेवी ने सेफ्टी लैंप, सेफ्टी लैंप या सुरक्षा लैंप, सुरक्षा लैंप की खोज किए थे, ठीक। तो ये हो गया इसके बारे में। अब देखिए अगला चलते हैं 16 नंबर का क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है कि उत्प्रेरक वे पदार्थ हैं जो अभिकारकों को मुक्त करते हैं, अपक्रिया को तीव्र कर देते हैं, अपक्रिया को निष्क्रिय कर देते हैं, अपक्रियाओं को उत्क्रमणीय कर देते हैं। यानी कि catalyst are those substance which liberate the reactants, make the reaction faster, deactivates the reaction, make the reaction reversible. तो एक चीज दोस्तों मैं आपको बता दूं, उत्प्रेरक वह पदार्थ होता है जो किसी भी रासायनिक अपक्रिया को या तो तेज कर सकता है या फिर धीमा कर सकता है, ठीक, यानी कि उसकी गति में परिवर्तन करता है, यानी कि उसकी जो प्रक्रिया होती है उसमें परिवर्तन करता है। तो इस उत्प्रेरक वे पदार्थ होते हैं जो किसी रासायनिक अपक्रिया की गति को तीव्र कर देता है या फिर मध्यम कर देता है। जैसे हमको इच्छा होती है, जैसे कि हमें किसी चीज का एनालिसिस करना है तो कोई अपक्रिया ऐसे है कि जो कि सेकंडों में हो जा रहा है, तो अगर कोई अपक्रिया दोस्तों सेकंडों में हो जा रहा है तो आप लोग उसके एनालिसिस नहीं कर पाएंगे, यानी कि कौन सा रिएक्शन कैसे हो रहा है, कौन सी घटना घट रही है। आप अगर प्रयोगशाला में अगर आप सेकंडों में हो जा रहा है वो काम, तो आप उसका दोस्तों क्या है कि प्रयोगशाला में उसका उपयोग नहीं कर पाएंगे कि आपको करना क्या था, आपको जांचना क्या था, अभिक्रिया को पता करना था कैसे क्या बन रहा है, तो सेकंडों में अगर हो जाएगा तो हमारा गड़बड़ हो जाएगा। इसलिए दोस्तों अभिक्रिया की गति को हम लोग वहां पर मध्यम करना चाहेंगे। जो हमारा काम सेकंडों में हो रहा है वो चार मिनट पाँच मिनट के अंदर हो, ऐसा हम लोग करेंगे। जो सेकंडों में हो रहा था वो चार मिनट पाँच मिनट या घंटों के अंदर हो, तब आप उसका अच्छे से एनालिसिस कर पाएंगे। तो ये होता है उत्प्रेरक का काम। और कभी-कभी ऐसा होता है दोस्तों, जैसे कि कोई अभिक्रिया ऐसे है प्रयोगशाला में कर रहे हैं जो कि दोस्तों अगर उसे नॉर्मली अगर आप लोग कराएंगे तो दो आठ आठ घंटे नौ नौ घंटे या एक एक दो दो दिन लग जाएंगे उसको अभिक्रिया होने में। तो हम लोग प्रयोगशाला में उसका अध्ययन इतना समय थोड़ी सबके पास रहता है कि दो दो तीन तीन दिन तक तो वो अध्ययन ही करेगा कि अभिक्रिया हो, इसके बाद हम उसका अध्ययन करें। तो उसमें हम लोग क्या करते हैं, उत्प्रेरक मिला देते हैं। तो अगर वो उत्प्रेरक मिला देंगे तो अगर जो दो दो दिन में हो रहा था, आठ आठ नौ नौ घंटे में हो रहा है, वो मिनटों में आपका होने लगेगा, एक मिनट दो मिनट, और आप उसका अच्छे से अध्ययन कर पाएंगे। यही होता है उत्प्रेरक का मेन कार्य। ठीक, तो उत्प्रेरक वो पदार्थ होते हैं जो किसी रासायनिक अभिक्रिया की गति में परिवर्तन करते हैं, लेकिन उस हिसाब से इसमें ऑप्शन नहीं दिया है, तो ऑप्शन नहीं दिया है तो यहाँ पर आपका क्या हो जाएगा, अभिक्रिया की गति को तेज करता है। ठीक, तो उत्प्रेरक वे पदार्थ हैं अभिक्रिया को तीव्र कर देते हैं, यानी कि मेक द रिएक्शन फास्टर यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। लेकिन दोस्तों एक्चुअली अगर देखा जाए तो उत्प्रेरक वे पदार्थ होते हैं जो किसी रासायनिक अभिक्रिया की गति में परिवर्तन करता है, ये आपका एक्चुअल सही माना जाता है। लेकिन ऐसा ऑप्शन में है नहीं, तो ये भी होता है कि गति में तीव्र भी कर देगा और अगर ज्यादा तीव्र है तो उसको स्लो भी कर देता है। यही होता है उत्प्रेरक का मेन काम। तो यहाँ पर आपका सोलह का बी आंसर करेक्ट हो जाएगा कि अभिक्रिया को तीव्र कर देता है। अब देखिए दोस्तों इसमें जो है क्वेश्चन सत्रह नंबर कि यहाँ पर देखिए सोलह नहीं, आप इसको अट्ठारह बना लीजिए। ठीक, आप इसको अट्ठारह कर लीजिए, अट्ठारह कैरेट, अट्ठारह कैरेट सोने में शुद्ध स्वर्ण का अनुपात कितना होता है, यानी कि what is the portion of pure gold in eighteen carat gold. यहाँ पर इसको एटीन कर लीजिए, एटीन कैरेट गोल्ड, यानी कि अट्ठारह कैरेट सोने में शुद्ध स्वर्ण का अनुपात कितना होता है। तो आपको भी दोस्तों यहाँ पर पता होगा कि जो शुद्ध सोना होता है वह कितने कैरेट का होता है, तो शुद्ध सोना होता है दोस्तों आपका चौबीस कैरेट का। ठीक, अब इसको ज्ञात करना है तो देखिए चौबीस कैरेट होता है शुद्ध, है कितना अट्ठारह कैरेट, परसेंटेज निकालना है, अनुपात पूछा है, तो ये हो जाएगा हंड्रेड का गुणा, तो ये हमारा क्या आ जाएगा परसेंटेज में, तो छः त्रिक अट्ठारह और छः चौक के चौबीस, यानी कि अब देखिए इसको काटेंगे हम लोग पच्चीस आएगा और पच्चीस तिया पचहत्तर, यानी कि पचहत्तर परसेंट आपका करेक्ट आंसर आ जाएगा। तो यहाँ पर सत्रह का करेक्ट आंसर हो जाएगा option number D. What is the proportion of pure gold in eighteen carat gold, तो आपका आ जाएगा सेवेंटी फाइव परसेंट। ठीक, अब देखिए अट्ठारह नंबर क्वेश्चन है कि नीला थोथा क्या है? Copper sulphate, calcium sulphate, iron sulphate, sodium sulphate. नीला थोथा, नीला थोथा को इंग्लिश में हम लोग बोलते हैं ब्लू विट्रियोल। तो ब्लू विट्रियाल जो दोस्तों जो होता है वह होता है यहाँ पर नीला थोथा यानी कि copper sulphate, C U S O four, इसी को हम लोग बोलते हैं नीला थोथा, कॉपर सल्फेट को। तो यहाँ पर दोस्तों अट्ठारह का ए आंसर करेक्ट हो जाएगा, कॉपर सल्फेट। ठीक, अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पर क्या कह रहा है उन्नीस नंबर का, नीचे दिए गए परिपथ का तुल्य प्रतिरोध क्या होगा? दस ओम, पांच ओम, बीस ओम, सौ ओम। यही आपका फिगर है। अब इसमें देखिए इंग्लिश वाले पढ़ लें कि what will be the equivalent resistance of the circuit given below. तो ये जो सर्किट दिया गया है इसका आपको तुल्य प्रतिरोध ज्ञात करना है। ठीक, तो देखिए इसका तुल्य प्रतिरोध कैसे ज्ञात किया जाएगा इसको हम लोग देख लेते हैं। तो देखिए दोस्तों ये हमारा क्या है, पांच ओम और पांच ओम, ये हमारा कौन से क्रम में है? तो ये हमारा श्रेणी क्रम में। श्रेणी क्रम में क्या होता है, ये आपस में जुड़ जाते हैं। तो पांच पांच कितना हो जाएगा दस, और नीचे भी आपका श्रेणी क्रम ही है तो छह और चार कितना हो जाएगा दस। अब देखिए ये दस ओम और नीचे का दस ओम, ये किस क्रम में है, समांतर क्रम में। समांतर क्रम में अगर आप लोग इसका निकालेंगे तो ये अगर सेम है तो ये आधा आ जाता है, क्योंकि दोस्तों इसका दो, जब दो रहता है समांतर क्रम में तो यहाँ पर आता है कितना कि दस गुणे दस बटे दस प्लस दस, तो ये ऊपर हो जाएगा दस दस सौ, दस दस कितना हो जाएगा बीस, बीस पच्चीस सौ, यहाँ पर आपका कितना आ गया पाँच ओम। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा उन्नीस का बी आंसर करेक्ट हो जाएगा यहाँ पर। ठीक, यही होता है इसका। या फिर आप वही फार्मूला लगा लेंगे कि one by R equal to one by R one plus one by R two, तो भी आ जाएगा आपका, वही चीज़ है, बस इसको क्या है कि मॉडिफाई करके यहाँ पर ये मैंने लिख दिया था। अब देखिए बीस नंबर क्वेश्चन है, सत्ताईस डिग्री सेल्सियस और सात सौ साठ एम एम दाब पर एक गैस का आयतन दो सौ घन सेंटीमीटर है, माइनस तीन डिग्री सेल्सियस व सात सौ साठ एम एम दाब पर गैस का आयतन कितना होगा? यानी कि 27 degree Celsius and seventy seven sixty M M pressure यहाँ पर रहेगा, pressure. The volume of a gas at pressure is 200 cubic centimetre.
Minus three degree Celsius and seven sixty M M, what will the volume of the gas at this pressure. तो यहाँ पर देखिए इसको कैसे सॉल्व किया जाएगा। तो देखिए यहाँ पर आपको भी पता होगा गैसों का जो नियम होता है, अगर आप लोग आप लोग क्या पढ़ेंगे, हर कोई पढ़ा होगा, क्योंकि अगर आप लोग दस पढ़ के आए हैं या फिर बारह पढ़ के आए हैं तो आप लोगों ने ये सब कुछ पढ़ा ही होगा। तो देखिए इसको हम लोग कैसे सॉल्व करेंगे। तो आप लोग देखिए यहाँ पर एक फार्मूला होता है कि P one V one upon T one equal to होता है P two V two upon T two. अब यहाँ पर देखिए कह रहे हैं कि सात सौ साठ एम एम दाब, दाब देखिए आपका दोनों जगह सात सौ दोनों जगह समान है, ठीक। तो यहाँ पर दाब यानी कि प्रेशर हटा दीजिए यहाँ से, काम खत्म। यहाँ पर देखिए सत्ताईस डिग्री सेल्सियस दिया है टेम्परेचर, इसको बदलेंगे हम लोग किसमें, इसको बदलेंगे केल्विन में। तो यहाँ पर दो सौ तिहत्तर करेंगे केल्विन में बदलने के लिए, प्लस सत्ताईस करेंगे तो ये हमारा कितना आएगा, लगभग तीन सौ केल्विन आ जाएगा। और ये देखिए माइनस तीन है, इसको केल्विन में बदलेंगे तो माइनस तीन प्लस दो सौ तिहत्तर करेंगे तो ये हमारा कितना आ जाएगा, दो सौ सत्तर आ जाएगा केल्विन। और देखिए वॉल्यूम कितना था पहले वाले का, दो सौ घन सेंटीमीटर यानी कि दो सौ सेंटीमीटर क्यूब, ठीक। और ये कितना है, कितना पूछ होगा ये पूछा है, ये क्वेश्चन मार्क है। तो यहाँ पर V1 का मान रखिए, वॉल्यूम का मान कितना है तो 200 है, T1 का मान कितना है तो T1 का मान है 300 इक्वल टू, अब देखिए यहाँ पर V2 का मान क्या है हमें ज्ञात करना है। और यहाँ पर देखिए T2 का मान कितना है, T2 का मान है 270। अब यहाँ से देखिए दो जीरो से ये दो जीरो कट गया, ठीक, और यहाँ से काटेंगे तो ये कितना आएगा, नब्बे आ जाएगा, और नब्बे का गुणा दो में हो जाएगा तो V2 का मान कितना आ जाएगा, एक सौ अस्सी। ये किसमें आएगा, सेंटीमीटर क्यूब में आ जाएगा, ठीक। तो यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर बीस का क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी, ठीक। तो ये हो गया दोस्तों यहाँ पर कंप्लीट। अगर दोस्तों आपको इसका PDF चाहिए तो PDF लेने के लिए दोस्तों ये जो objective centre dot in official website है दोस्तों, आपको इस पर आना है। तो इस objective centre dot in official website पर आने के बाद दोस्तों आप लोग यहाँ पर स्टडी वाले सेक्शन में जाएंगे, या फिर दोस्तों होम पेज पर अगर आप लोग हैं तो यहाँ पर देखिए स्टडी मटेरियल के एक सेक्शन मिलेगा। यहाँ पर ये प्रैक्टिस सेट मैं तीसरा करा रहा हूँ, तो यहाँ पर क्लिक करेंगे BARC previous year question paper science, इस पर क्लिक करेंगे दोस्तों तो जो ये आपका पेज है वो ओपन हो जाएगा और यहीं से आप अपना क्वेश्चन यहाँ से आप अपना देख सकते हैं, या डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दोस्तों आपको लिंक भी प्रोवाइड किया गया है, आप चाहें तो वहां से भी देख सकते हैं। ठीक, जाइए आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, यहाँ से आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं, देख सकते हैं, सोल्यूशन भी देख सकते हैं, PDF डाउनलोड कर सकते हैं। आप लोगों के लिए Telegram ग्रुप भी बनाया गया है, आप लोग इस Telegram ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिएगा, व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन कर लीजिएगा, अदर प्रैक्टिस सेट ज्वाइन कर लीजिएगा, और यूट्यूब पर प्ले लिस्ट जो है बनाया हुआ वो भी देख सकते हैं, यूट्यूब को सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, जाके आप लोग PDF डाउनलोड कर लीजिए। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.